नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों jharkhand police कांस्टेबल की वैकेंसी निकली हुई है, आपको पता होगा। इस वीडियो में दोस्तों दो तीन चीजें हम क्लियर करने वाले हैं। अदर स्टेट के बच्चों का बहुत सारा सवाल था क्या हम भर सकते हैं कि नहीं। इसके अलावा यहाँ पर आप लोग देखो, इसमें जो क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा है ना, सौ क्वेश्चन, इसमें आपको कंफ्यूजन था कि भैया Sanskrit, Hindi, अंग्रेजी, संथाली, बंगला, मुंडा हो, खुड़िया, उराव, इसके अलावा बहुत सारा नागपुरी, पंचायती उर्दू, ये सब भाषा सर, ये सब में एग्जाम होगा क्या, ये सब पूछा जाएगा? नहीं, टेंशन की बात नहीं है। आपको मैं शुरू में क्लियर कर दूं। देखो यहाँ पर मैंने लिख भी दिया है कि भैया इनमें से कोई एक को आपको चूज करना होगा। आप लोग क्या चूज करोगे? एक नंबर दोस्तों यहाँ पर देखो, ये Hindi, Hindi तो सब Hindi अगर चूज कर लेते हो तो Hindi पूछेगा, जिसका English, जो English मीडियम से English चूज कर लो, कोई एक आपको जो उर्दू चाहता है, जो लोकल भाषा वहाँ का संथाली, जो एक भाषा आपको चूज करना होगा। क्लियर है? चलो सारा कुछ आपको बताते हैं डिटेल्स में, कब से फॉर्म भरा जाएगा। एज के बारे में कंफ्यूज हो रहे थे कि सर अदर स्टेट वाले बच्चों का एज छूट मिलेगा कि नहीं मिलेगा, कितना सीट है, क्या क्या, सारा कुछ आपको बताएंगे। पहले भैया उनचास सौ उन्नीस पोस्ट है, पंद्रह जनवरी से इसका अप्लाई स्टार्ट है और चौदह फरवरी इसका लास्ट डेट रखा गया है। एक महीना फॉर्म भरा जाएगा और सौ रुपये मात्र आपका पैसा लगेगा जनरल ई डब्ल्यू ओ बी सी का। बाकी एस सी एस टी है तो पचास रुपये फीमेल का। अब एज यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूँ, एक है न्यूनतम, एक है अधिकतम। भैया एज काउंट के बारे में समझिएगा। सबसे पहले न्यूनतम जो एज आपका काउंट हो रहा है एक आठ दो हज़ार तेईस, ये क्या है समझ में आपको मैं आसान भाषा में समझाता हूँ। यानी एक आठ दो हज़ार तेईस तक आपका जो एज है ना मिनिमम अठारह साल होना चाहिए। मिनिमम मतलब Hindi में न्यूनतम बोलते हैं। यानी इस डेट तक एक अगस्त 2023 तक आपका कोई भी कैटेगरी है 18 साल होना चाहिए। अब देखो यहाँ पर अधिकतम एज क्या है दोस्तों, एक अगस्त 2019, यानी इस डेट तक एक अगस्त 2019 तक कैटेगरी वाइज आपका अधिकतम उम्र, जैसे जनरल का 25 साल, ठीक है, छूट मिलता है बीसी ईबीसी, ईबीसी यानी बीसी टू झारखंड में चलता है, बीसी वन बीसी टू, तो ये ध्यान रखिएगा। मेल का दो साल का छूट मिलेगा, यानी ये क्या हो जाएगा सत्ताईस साल तक। बाकी बीसी ईबीसी जिसको बीसी टू कहते हैं आसान भाषा में, फीमेल का तीन साल का छूट, यानी ये अट्ठाईस साल तक। बाकी एस सी एस टी पाँच साल का छूट मिलता है, कोई भी कैटेगरी हो, तो ये दोस्तों आपका क्या हो जाएगा, ये तीस साल तक। अब समझिएगा, आसान भाषा में समझाता हूं आपको, ठीक है। देखो एक अगस्त 2019 तक जनरल का 25 साल एज, बाकी दोस्तों इस कैटेगरी का 27 साल, इस कैटेगरी का 28 साल और इस कैटेगरी का 30 साल होना चाहिए। यानी आप बोल सकते हो ना कि सभी को इस डेट तक, क्योंकि अभी दोस्तों 2023 खत्म होने के हैं, तो चार साल पहले यानी चार साल एक्स्ट्रा छूट दिया जा रहा है। और क्योंकि 2019 से ही एज काउंट हो रहा है, यानी जनरल वाला अगर मानो तो उनतीस साल तक फॉर्म को भर सकता है, क्योंकि एज भी है 2019 से काउंट हो रहा है। समझ गए कि नहीं समझ गए? तो इस बात को ध्यान रखिएगा। और इस बात पर चैनल का आप लोग सब्सक्राइब कीजिएगा, हम लेटेस्ट वैकेंसी का आपको अपडेट प्रोवाइड करवाते हैं और दोस्तों आसान भाषा में आपको समझा देते हैं। तो इस बात पर सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, ठीक है।
चलो समझ गए, क्वालिफिकेशन मात्र टेंथ पास है। अब यहाँ पर मैं शुरू में ही क्लियर कर देता हूँ कि अदर स्टेट का बच्चा इस फॉर्म को भरेगा कि नहीं। बिल्कुल भरेगा। झारखंड में ये वैकेंसी इसीलिए डिले हो रहा था कि भैया अदर स्टेट वालों को, समझे, अदर स्टेट वालों को इसमें मौका नहीं देने के लिए केस वगैरह सारा कुछ चल रहा था, लेकिन इसमें आप अदर स्टेट का बच्चा भर सकता है, जनरल से फॉर्म भरेगा, अनरिजर्व से, ठीक है। आप अपने स्टेट में बिहार, यूपी कहीं के भी रहने वाले हैं, जो भी आपका कैटेगरी है, ओबीसी, एससी, एसटी है, आप जनरल से फॉर्म भरिएगा, क्लियर है। जनरल का कास्ट सर्टिफिकेट नहीं लगता है, ठीक है, समझ गए इस बात को। सबसे पहले इसमें रनिंग है। रनिंग में दो चीजें होती हैं जिसको जानकारी नहीं है, पहले मैं क्लियर करता हूं। पीईटी, ये क्या होता है, फिजिकल एफिशिएंसी टेस्ट। उसके बाद पीएमटी, फिजिकल मेजरमेंट टेस्ट। आसान बस Hindi में समझाता हूँ। पीटी मतलब आपका दौड़ भैया, समझिए, दौड़, हाई जंप, लॉन्ग जंप जो भी है। पीएमटी का मतलब आपका शारीरिक मापदंड, चेस्ट, हाइट, ये सब, समझ गए। तो पहले रनिंग क्लियर करोगे, रनिंग क्लियर करने के बाद आपको खड़ा कराएगा भैया, आपका हाइट ले लेगा, चेस्ट आपका जो भी है हो गया, ठीक है। उसके बाद मेडिकल अगला स्टेज हो गया, और ये सब क्लियर करोगे तो फिर आपका लास्ट में रिटर्न। अब ये सब प्रक्रिया अगर सौ बच्चा भरता है तो लास्ट तक जाने में फिफ्टी परसेंट यहाँ पर फेल हो जाएगा मेडिकल वगैरह मिलाकर। हालांकि मेडिकल नॉर्मल है, कोई ज़्यादा बच्चा फेल नहीं होगा, लेकिन फिजिकल वगैरह मिलाकर चलो एक आंकड़ा आंकड़ा मान लेते हैं, साठ परसेंट नहीं, पचास परसेंट नहीं तो हो सकता है कि दोस्तों तीस परसेंट फेल हो, जितना भी फेल हो तो रिटर्न में कंपटीशन कम होगा ही होगा, क्लियर है। फिजिकल में दोस्तों हाइट 160 सेंटीमीटर मेल का, ठीक है। फीमेल में दोस्तों आगे हम बताएंगे, मेल का 160, एस सी एस टी का 155, फीमेल में 148 सेंटीमीटर, ठीक है। चेस्ट इक्यासी, एस सी एस टी है तो 79 मिनिमम, पाँच सेंटीमीटर फुलाना होता है। रनिंग 10 किलोमीटर एक घंटा, 5 किलोमीटर आधा घंटा, समझ गए कि नहीं। पहले 10 किलोमीटर का आपका रनिंग है भैया, समय है एक घंटा मेल का और दोस्तों आधा घंटा आपका, ठीक है, आधा घंटा आपका फीमेल का, ठीक है, बात समझ गए। ये दोस्तों जानकारी मैंने आसान भाषा में आपको समझाया। अब देखिए एग्जाम का पैटर्न, सबसे पहले आपका एग्जाम जो होगा ऑफलाइन होगा, एक क्वेश्चन का तीन नंबर आपको मिलेगा और प्रत्येक गलती पे एक अंक काट लिया जाएगा। अब यहाँ पर निगेटिव मार्किंग आसान भाषा में बताएं तो वन बाई थर्ड हो जाता है। कैसे? क्योंकि एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, एक क्वेश्चन आप दो क्वेश्चन मान के चलो आपने अटेम्प्ट किया, एक आपका सही हो जाता है तो तीन नंबर मिलेगा, एक आपका गलत हो जाता है तो आपका एक अंक कट जाएगा। तब भी दोस्तों आपका, यानी आसान भाषा में सोचो, लंबा बताने की क्या जरूरत है, वन बाई थ्री, ठीक है, निगेटिव मार्किंग इतना, ठीक है।
अब देखिए दोस्तों, आपको तैयारी करने के लिए मैं बेस्ट बुक बता देता हूँ। ये जो आप बुक देख रहे हो ना, ये चक्षु पब्लिकेशन की तरफ से आता है। jharkhand police आरक्षी भर्ती परीक्षा 2024 के अकॉर्डिंग आपका ये होने वाला है, ठीक है। इसमें आपका जो भी सिलेबस है, जैसे जनजातीय भाषा ज्ञान हो गया सौ प्रश्न, ठीक है, पत्र वन में। पत्र टू में दोस्तों आपका आपका Hindi हो गया, समान ज्ञान हो गया और संख्यात्मक योग्यता यानी मैथ हो गया। सारा का सारा न्यूनतम जो सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग है। साथ में आपको दो सॉल्व पेपर भी देखने को मिल जाएगा और पंद्रह प्रैक्टिस सेट भी आपको देखने को मिल जाएगा। और चौबीस से ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न इसमें शामिल किया गया है। कंप्लीट तैयारी करने के लिए अच्छा बुक है दोस्तों। इसका लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करवा दिया है, तो वहाँ से ऑनलाइन ले सकते हो या नदी की दुकान पर उपलब्ध है वहाँ से भी ले सकते हो।
अब देखो यहाँ पर दोस्तों जैसे मैंने बताया पेपर वन का सिलेबस इतना भाषा है, इसमें से कोई एक आपको चूज करना है। क्षेत्रीय और जनजातीय भाषा सौ यहाँ पर क्वेश्चन हो गया, बात समझे कि नहीं समझे, ठीक है, सौ क्वेश्चन। उसके बाद दोस्तों ये जो पेपर है ना, ये आपको मिनिमम तीस परसेंट लाना, हालांकि मेरिट के लिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा समय लाना जरूरी है। अब एक चीज़ ध्यान रखिएगा, समय मैंने बताना भूल गया, समय जो होगा ना आपको टू आवर्स का, ठीक है, दो घंटे का एग्जाम का समय आपका, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो ये जो भाषा है सौ क्वेश्चन दो घंटे का समय मिलेगा, प्रत्येक आपका वन बाई थ्री निगेटिव है, एक क्वेश्चन तीन नंबर का है, इसमें से कोई एक भाषा आपको चूज करना है, ठीक है। चलो पेपर टू जो है ना, इस पर दो भाग है। भाग वन में Hindi आपका पचास क्वेश्चन रहेगा, भाग टू में आपका जीके से पच्चीस और दोस्तों मैथ से पच्चीस क्वेश्चन, ठीक है। इसी पर आपका फाइनल मेरिट दोनों मिला के बनने वाला है। यानी दोस्तों जो पेपर वन है प्लस दोस्तों आपका पेपर टू है। पेपर वन ये भाषा वाला ये Hindi आप, आप लोग सेलेक्ट करोगे तो सौ क्वेश्चन ये हो गया, ठीक है। पेपर टू दोस्तों पचास पच्चीस पच्चीस, ये भी सौ क्वेश्चन हो गया, ठीक है, यानी टोटल दो सौ क्वेश्चन। मार्क्स में भैया एक क्वेश्चन क्योंकि तीन नंबर का है, ये दोस्तों ध्यान रखिएगा। तो इसी पर आपका यहाँ पर लिखा भी गया है paper one plus paper two merit आपका बनेगा। बात समझ गए? तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा नंबर इसमें भी लाना है और इसमें भी लाना है, बात समझ गए? तो भैया Hindi पढ़ना है, यहाँ पर भी दोस्तों Hindi है, यहाँ पर Hindi लेते हो, यहाँ पर Hindi लेते हो तो सौ पचास डेढ़ सौ तो Hindi, Hindi का ही भूमिका है भाई। अब यहाँ पर जी के पच्चीस है, मैथ पच्चीस है, क्या पढ़ना है भैया? तीन सब्जेक्ट तो पढ़ना है ना, तो इसमें English पढ़ना है, English अगर लेते हो तो पढ़ना पड़ेगा, वो तो दोस्तों आपके हाथ में है। तो ये दोस्तों ध्यान रखिएगा, बहुत ही कम कंपटीशन है बोल सकते हो, ठीक है। सैलरी कितना मिलेगा? सैलरी दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखिएगा, मिनिमम आपको सैलरी पच्चीस हज़ार प्लस, पहला महीने का बात कर रहा हूँ। अब यहाँ पर कुछ बच्चों का कंफ्यूजन था, वो भी क्लियर कर देता हूँ। इसमें दोस्तों आप लोग देखोगे ना कि डिस्ट्रिक्ट वाइज अलग अलग है, तो आप लोग पूछ रहे थे सर क्या हम इस फलाना डिस्ट्रिक्ट में, फलाना डिस्ट्रिक्ट में, हर एक डिस्ट्रिक्ट में, ये कब क्लियर होगा? भैया जब फॉर्म स्टार्ट होगा उस डेट को आपको क्लियर, फुल नोटिफिकेशन आता है तो आपको क्लियर हो जाएगा उस डेट को कहाँ हम सेलेक्ट करो। तो बाद की चीज़ें, अभी वैकेंसी समझ लो आ चुकी है, पंद्रह तारीख से फॉर्म भरा जाएगा, कुछ दिनों में इसका सेलेक्ट आप क्लियर हो जाएगा कहाँ कहाँ कैसे कैसे भरा जाएगा, ठीक है। तो अदर स्टेट का मैंने बताया कि भैया जनरल से आपको फॉर्म भरना है, ठीक है। तो जनरल का भी भैया दो हज़ार उन्नीस एज काउंट हो रहा है, तब छूट तो मिलेगा ही, लेकिन रनिंग में छूट नहीं है, ये भी ध्यान, दस किलोमीटर जो दौड़ है तो दस किलोमीटर होगा, पाँच किलोमीटर फीमेल का है तो होगा। अब मेरे से पूछो कि आपको भरना चाहिए कि नहीं भरना चाहिए, अदर स्टेट से आप देख रहे हो तो बिल्कुल भरो दोस्तों, सुनहरा मौका है आपके पास। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूँ ना क्योंकि बार बार मौका नहीं मिलता है। एज तो एक भैया अच्छा खासा एज, ऊपर से पहले फिजिकल, और दोस्तों ये परमानेंट जॉब झारखंड में, तो भाई सभी चीज़ें आपके तरफ ही इशारा करती है कि आपका अच्छा चीज़ होने वाला है। बाकी सिलेबस बहुत ही कम सिलेबस है, एक इसमें से कोई चूज करना है, बाकी यहाँ पर दोस्तों जीके पढ़ना है, मैथ पढ़ना है, Hindi पढ़ना है। क्या इससे आसान सिलेबस कोई होगा? एक सब्जेक्ट, दो सब्जेक्ट और दोस्तों एक Hindi ले ले तो तीन सब्जेक्ट, बल्ले बल्ले। और सबसे ज़्यादा Hindi पचास, और यहाँ पर भी Hindi है, नहीं तो अगर ज़्यादातर बच्चा नाइन्टी नाइन परसेंट Hindi लेगा, बाकी एक परसेंट हो सकता है कि Sanskrit ले, बाकी उर्दू वगैरह जो भी है तो वो एक परसेंट में आ जाएगा। तो ये दोस्तों चीज़ें मैंने आपको सारा समझा दिया आसान भाषा में, ठीक है। चलो तो दोस्तों कोई सवाल है अभी तो कमेंट के माध्यम से पूछ लीजिएगा, और आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। अब आप लोग ये भी पूछोगे ना कि भैया पेपर जो होगा सर दोनों के लिए एक एक घंटा समय मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा। पेपर वन के लिए भी आपका दो घंटा, पेपर टू जो ये है ना इसके लिए भी दो घंटा, तो अच्छा खासा समय। और पूछोगे सर एक ही दिन एग्जाम होगा, हालांकि ऐसा कोई स्पष्ट नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल से एक ही दिन एग्जाम ले सकता है, लेकिन ऐसा कहीं नोटिफिकेशन में है नहीं हम अपने तरफ से बता पाए। तो भैया वो पढ़ाई चालू करो भैया, एक दिन ले ले या अलग अलग ले, क्या दिक्कत है, बात तो है कि आपको एग्जाम देना है। चलो दोस्तों फिलहाल बस वीडियो में इतना ही, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, धन्यवाद।